नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का SCS ACADEMY में। मेरा नाम है पंकज शर्मा और डिस्कस करता हूं मैं आप लोगों के साथ इस क्लास में mppsc prelims के सिलेबस पर। mppsc prelims के सिलेबस के यूनिट नंबर सात में हमारा डिस्कशन चल रहा है और लगातार एक लेक्चर सीरीज के माध्यम से हम इसके टॉपिक को कंप्लीट कर रहे हैं। अगर हम सबसे पहले देखें कि इस लेक्चर सीरीज में हम कौन-कौन से टॉपिक को कंप्लीट कर चुके हैं हर बार की तरह, तो सबसे पहले हम लोगों ने पर्यावरणीय कारक को देखा था। पर्यावरणीय कारक वाले टॉपिक में डिटेल में चीजों को समझा था कि पर्यावरणीय कारक क्या होते हैं और कारक को समझने से पहले पर्यावरण के आशय, उसके शब्द की उत्पत्ति की कहां से ये शब्द लिया गया है, उसके अर्थ के बारे में चर्चा की थी। पर्यावरण के जैविक अजैविक कारकों को डिटेल में समझा था और हम लोगों ने पर्यावरण से होने वाले लाभ, उसको हम किस प्रकार से क्षति पहुंचा रहे हैं और क्षति पहुंचाने के बाद इसके संरक्षण के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या प्रयास किए गए उस पर चर्चा की थी। राष्ट्रीय स्तर के प्रयासों में मैंने विभिन्न अधिनियमों पर भी चर्चा कर ली है। राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण संरक्षण के लिए स्थापित संस्थाओं के बारे में चर्चा कर ली है। विभिन्न दिन दिवस के बारे में चर्चा कर ली है कि भारत सरकार ने और वैश्विक स्तर पर पर्यावरण संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए अलग-अलग दिवस घोषित किए गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण संरक्षण के लिए जो सम्मेलन हुए हैं, जो संधि हुई है, उस पर भी हम लोगों ने चर्चा की। इस लेक्चर में पहला लेक्चर ही था जिसपे हम लोगों ने पर्यावरणीय कारक पर चर्चा की थी। तो ये सभी चीजें आपको हमारे youtube चैनल पर मिल जाएंगी, यूनिट नंबर सेवन के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी है उसमें। पर्यावरणीय कारक के बाद हम लोगों ने जो सेकंड टॉपिक किया था वो था पारिस्थितिकी तंत्र। पारिस्थितिकी तंत्र वाले टॉपिक में भी हम लोगों ने इसी प्रकार से डिस्कशन किया था। सबसे पहले हम लोगों ने पारिस्थितिकी तंत्र के आशय, पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र में क्या अंतर है इसके बारे में देखा था। पारिस्थितिकी तंत्र के कारक जैविक और अजैविक, उस पर हम लोगों ने डिटेल में डिस्कशन किया था। उसके बाद हम लोगों ने पारिस्थितिकी तंत्र को हो रही क्षति और उसके संरक्षण के लिए किए जा रहे प्रयासों के बारे में बात की। साथ ही साथ विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र जो इस धरती पर मौजूद हैं सबके बारे में डिटेल में डिस्कशन किया था। मैंने आपको बताया था कि पारिस्थितिकी तंत्र स्थलीय और जलीय क्या है। जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में मीठे पानी के और खारे पानी के पारिस्थितिकी तंत्र की बात की थी। मीठे पानी के, खारे पानी के पारिस्थितिकी तंत्र को फिर हम लोगों ने दो भागों में विभाजित करके देखा था, स्थिर जल के, स्थिर जल वाले पारिस्थितिकी तंत्र और बहते हुए जल वाले पारिस्थितिकी तंत्र की बात की थी। और यहां मैंने आपको नदी, झरने, झील और तालाब के पारिस्थितिकी तंत्र की तुलनात्मक अध्ययन भी करवाया था। ये वो टॉपिक है, ये वो सेक्शन है जहां से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को जरूर मिलता है दोस्तों। इसके अलावा पारिस्थितिकी तंत्र के बाद हम लोगों ने जो नेक्स्ट टॉपिक शुरू किया है वो है जैव विविधता का टॉपिक। ये जो जैव विविधता का टॉपिक है बायोडाइवर्सिटी का, इस टॉपिक पर भी हमारा डिटेल में डिस्कशन चल रहा है। मैंने जब ये टॉपिक शुरू किया था तो मैंने कहा था कि ये अलग-अलग पार्ट में आएगा और इसके टोटल पार्ट जितने होने वाले हैं वो तीन है। इसमें हम इसके पार्ट वन में डिस्कस कर चुके हैं कि जैव विविधता क्या है, जैव विविधता शब्द कैसे आया, सबसे पहले किसने जैव विविधता शब्द को प्रयोग किया था, जीवी विविधता अर्थात बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी और जैव विविधता अर्थात बायोडाइवर्सिटी में क्या अंतर है, इन दोनों शब्द को प्रयोग करने वाले व्यक्ति कौन रहे, कौन से देश के वो थे, इस पे भी मैं आपको लोगों को बता चुका हूं। उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया था पहले ही पार्ट में जैव विविधता वाले टॉपिक के कि जैव विविधता के स्तर या प्रकार क्या है, और वहां हम लोगों ने देखा था कि जैव विविधता जो है वो हमें अलग-अलग प्रकार की दिखाई पड़ती है, जिसमें हम लोगों ने अनुवांशिक जैव विविधता की बात की थी, जिसमें हम लोगों ने प्रजातीय जैव विविधता की बात की थी और पारितंत्रिक जैव विविधता की बात। इसके बाद हम लोगों ने जैव विविधता के प्रतिरूप को देखा था। जैव विविधता के प्रतिरूप अर्थात पैटर्न ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इसमें हम लोगों ने इस चीज को सीखा था कि भारत में सहित दुनिया में कहां जैव विविधता ज्यादा मिलती है और कहां जैव विविधता कम मिलती है। ऐसे कौन से स्थान हैं, पारितंत्र हैं, व्यवस्थाएं हैं, जलवायु क्षेत्र हैं जहां पर हमें जीव जंतु वनस्पतियों की संख्या ज्यादा मिलेगी, कौन से स्थान है जहां पर हम लोगों को जीव जंतु वनस्पतियों की संख्या कम मिलेगी। मैंने यहाँ पर एक तुलनात्मक व्यवस्था भी आप लोगों को बताई थी कि जैसे जैसे आप ध्रुवों से जीरो डिग्री की ओर जाओगे, अर्थात उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांशों की ओर आते हो, तो जैव विविधता में आपको वृद्धि देखने को मिलती है, और निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांशों की तरफ जाते हो तो जैव विविधता में कमी होती दिखाई पड़ती है। ये सब चीजें हम लोग सीख चुके हैं। उसके बाद फिर हम लोगों ने बात की थी कि जैव विविधता का जो मापन है वो मापन कैसे होता है, और मापन के लिए मैंने आप लोगों को चार प्रमुख चीजें बताई थी, जिसमें मैंने आप लोगों को कहा था कि एक बिंदु जैव विविधता होती है, एक अल्फा जैव विविधता होती है, एक बीटा जैव विविधता होती है और एक गामा जैव विविधता होती है। ये चारों जैव विविधता के मापन के तरीके हैं और ये पूरी दुनिया के द्वारा स्वीकार्य तरीके हैं, ये ध्यान रखना है। जैव विविधता के मापन के तरीकों के बाद हम लोगों ने देखा था कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता को किस प्रकार से क्षति हो रही है, नुकसान कैसे हो रहा है। नुकसान के बाद हम लोगों ने देखा था कि यहां हमारे लिए जैव विविधता का क्या फायदा है और इसको क्यों बचाना जरूरी है, और बचाने के लिए इसके संरक्षण के उपायों पर भी मैं बात कर चुका हूं, लेकिन वहां मैंने बहुत शॉर्ट में आप लोगों को बताया था कि ये दो तरीके हो सकते हैं जिससे हम लोग जैव विविधता बचाते हैं। तो जैव विविधता के संरक्षण की हम लोगों ने कुछ प्रारंभिक तथ्य जानकारी जान ली थी। सेकंड लेक्चर जो रहा पार्ट टू, जैव विविधता वाले टॉपिक का, उस पार्ट टू को मैंने पूरी तरीके से हम कह सकते हैं कि भारतीय जैव विविधता को डेडिकेटेड किया है। इसमें हम लोगों ने भारत में जैव विविधता की स्थिति को जाना। क्योंकि भारत जो है वो विविधताओं वाला देश है। यहाँ सिर्फ भाषाओं की, जातियों की, यहाँ धर्म की ही विविधता नहीं होती, बल्कि यहाँ हमें पर्यावरणीय स्तर पर देखें, जलवायु की दृष्टि से देखें, स्थलाकृति की दृष्टि से देखें, तो सभी प्रकार से विविधता देखने को मिलती है। जैसे अगर उत्तर में आप देखोगे तो आपको वहां हिमालय मिलेगा, ऊंचे ऊंचे पर्वत मिलेंगे, बर्फीला इलाका मिलेगा जो पूरा तरीके से माइनस में टेम्परेचर होगा वहां। दक्षिण की तरफ आ जाएंगे तो समुद्र का तट मिलेगा, एक उमस वाला, गर्माहट वाला माहौल देखने को मिलेगा। अगर पश्चिम में आ जाएंगे तो थार का रेगिस्तान मिलेगा और पूर्व में चले जाएंगे तो सघन वन क्षेत्र मिलेंगे नॉर्थ ईस्ट के। इसके अलावा लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार जैसे द्वीप समूह की अलग विविधता हमारे देश में है। तो ऐसे में अलग-अलग प्रकार से हमारे देश में स्थलाकृतिक विविधता है, जलवायु की विविधता, और ये जो होता है ये जंतुओं को और पौधों की प्रजातियों को भी निश्चित करता है। तो इस विविधता के कारण भारत में जीवों की, वनस्पतियों की विविधता भी बहुत संपन्न है। इस दृष्टि से अगर देखा जाए तो भारत में जैव विविधता बहुत अधिक है और भारत की जैव विविधता को हम चार भागों में बांटकर देखते हैं। ये जो चार भाग हैं वो मैं आपको बता चुका हूं, जिसमें पहला नंबर है यूरो, यूरोपियन जैव विविधता। यूरोपियन जैव विविधता में मैंने कहा जैसे यूरोप के देश, वहां आपको तापमान कम मिलेगा, ठंडक का माहौल दिखाई पड़ता है, तो ऐसे क्षेत्र भारत में भी है उत्तर में। दूसरे नंबर पर हम देखते हैं इथोपियन जैव विविधता। जब हम इथोपियन जैव विविधता की बात करेंगे तो ये अफ्रीकन क्षेत्र हो गया, शुष्क प्रदेश वाली यहाँ पर विविधता देखने को मिलेगी जो भारत में कच्छ, गुजरात और राजस्थान रेगिस्तान में दिखाई पड़ती है। तीसरा अगर हम देखें तो यहाँ आपको दिखाई पड़ेगी मलायन जैव विविधता। मलायन जैव विविधता नॉर्थ ईस्ट के सेवन सिस्टर्स स्टेट जो है, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, ये जो पूरा जोन है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और इसके अलावा जो समुद्र तट का इलाका है वहां देखने को मिलेगी। और लास्ट में हम देखें चौथे नंबर पे तो भारतीय जैव विविधता होती है। ये भारतीय जैव विविधता जो है ये आपको प्रायद्वीपीय पठार के इलाके में देखने को मिलेगी। तो ये चार प्रकार की जैव विविधता भारत में है, मैं आपको बता चुका हूं कहां कहां मिलती है। और इसके बाद हमने दस जैव भौगोलिक क्षेत्र भी भारत में देखे हैं। भारत में कुल कितने जैव भौगोलिक क्षेत्र हैं? तो दस जैव भौगोलिक क्षेत्र हैं। उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, पूरे भारत को आप दस अलग-अलग जैव भौगोलिक क्षेत्र में डिवाइड करके देख रहे हो। यहां मैंने आप लोगों को एक कदम आगे बढ़कर चीजें बताई हैं, क्योंकि हमारा लक्ष्य छोटा नहीं है। हमको ये नहीं सोचना है कि हम संकुचित रहें, किसी एक परीक्षा पर ही निर्भर रहें। हम तमाम परीक्षाओं को यहां पर कवर करना चाहते हैं। इसलिए मैंने आपको वहां हर क्षेत्र के क्षेत्रफल के प्रतिशत से लेकर वहां पाए जाने वाले जीव जंतु, वहां पाए जाने वाले पौधे, सभी चीजों की अलग-अलग प्रकार की विशेषताएं बताई थी, जीवों के बारे में बताया था। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बताया कि भारत का जो दक्षिण का इलाका है, इस पूरे इलाके में आपको यहाँ पश्चिमी घाट की पर्वत श्रेणी मिलती है। ये पर्वत श्रेणी लगभग 1600 किलोमीटर विस्तृत है। इस पर्वत श्रेणी में आपको सघन वन क्षेत्र मिलते हैं भारत के, और ये सघन वन क्षेत्र में एक विशेष प्रकार का जीव मिलता है जो दुनिया में कहीं नहीं मिलता। इसको हम कहते हैं शेर पूंछी बंदर। ये शेर पूंछी बंदर, इसका नाम इसकी प्रकृति के हिसाब से पड़ा है। जैसे कि पूरा शरीर मुख सब बंदर के समान है, लेकिन इसकी पूंछ बब्बर शेर के समान है। ये एकमात्र ऐसा बंदर की प्रजाति है जो हमारे देश में पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी में मिलता है। तो ये सब मैं आपको बता चुका हूं, ये भारतीय जैव विविधता का उदाहरण रहा है। तो यहाँ आप कहीं ना कहीं जैव विविधता के एक बहुत बड़े टॉपिक को देख चुके हैं दो पार्ट के अंतर्गत, और जैव विविधता के लेक्चर का आज हमारा ये तीसरा पार्ट है। और इस तीसरे पार्ट में हम लोग जैव विविधता के संरक्षण पर डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि इसके सभी तथ्यों को हम लोग देख चुके हैं। अब यहाँ जब आप जैव विविधता के संरक्षण की बात करेंगे तो इसको हम पुनः दो आधारों पर देखेंगे। इसके दो आधार क्या होंगे? एक तो ये कि हम लोग राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता के संरक्षण के लिए क्या प्रयास किए गए हैं उसको देखेंगे। दूसरा, हम लोग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता के संरक्षण के लिए क्या प्रयास किए गए वो देखेंगे। तो राष्ट्रीय स्तर पर अलग और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग। राष्ट्रीय स्तर पर जो प्रयास किए जाएंगे वो दो रूपों में होंगे। एक तो हम लोगों को कानूनी व्यवस्था देखने को मिलेगी कि भारत की संसद ने जैव विविधता के संरक्षण के लिए कुछ कानूनी उपाय किए। दूसरा, हमें यहाँ संस्थागत व्यवस्था देखने को मिलेगी कि कुछ संस्थाएं बनाकर भारत सरकार ने जैव विविधता के संरक्षण के लिए कदम उठाए। सेम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक तो आपको अभी समय कन्वेंशंस देखने को मिलेंगे, सम्मेलन देखने को मिलेंगे, प्रोटोकॉल्स देखने को मिलेंगे, जो सभी देशों ने मिलकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संरक्षण करने का प्रयास किया। और इसी रूप में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हम लोगों को विभिन्न प्रकार की संस्थाएं देखने को मिलेंगी। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब हम संस्थाओं की बात करेंगे तो यहाँ विशेष तौर पर हम देखेंगे IUCN क्या है, WWF क्या है, ग्रीन पीस क्या है और पेटा क्या है। ये प्रमुख संस्थाएं जैव विविधता के संरक्षण या जीवों के संरक्षण के लिए काम करने वाली संस्थाएं हैं जो वैश्विक स्तर पर सक्रिय हैं। और अभी समय की जब हम बात करेंगे तो यहाँ हम लोग सीबीडी की इंपॉर्टेंट तौर पर डिस्कस करेंगे। जब हम सीबीडी की बात करते हैं इसको हम कहते हैं कन्वेंशन ऑन बायोडायवर्सिटी। सीबीडी जो है वो हमें 1992 में पृथ्वी सम्मेलन के दौरान दिखाई पड़ता है और इसके अस्तित्व में आने के बाद इसके दो प्रोटोकॉल इंपॉर्टेंटली हमें पढ़ना होते हैं। इसके दो प्रोटोकॉल जो है उसमें एक आपको नागोया प्रोटोकॉल पढ़ना होगा, नागोया प्रोटोकॉल, और सेकंड आपको पढ़ना होगा कार्टाजेना प्रोटोकॉल। कार्टाजेना प्रोटोकॉल और नागोया प्रोटोकॉल, ये दोनों जो प्रोटोकॉल हैं।
ये जैव विविधता के संरक्षण से जुड़े अंतर्राष्ट्रीय इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल्स हैं। तो ये हमारा संरक्षण की व्यवस्था रहेगी। जब हम भारत के स्तर पर इंपॉर्टेंटली कानूनी व्यवस्था की बात करेंगे तो यहां हमें एक तो 1972 का वन्यजीव संरक्षण अधिनियम पर डिस्कस करना है और दूसरा हमें 2002 में आया जैव विविधता अधिनियम की बात करना है। तो ये हमारा पढ़ने का पहला तरीका होगा जिससे कि हम विभिन्न स्तर पर परीक्षाओं पर पूछे जाने वाले प्रश्नों की तैयारी कर लेंगे। इसके अलावा जो सेकंड होगा वो हम लोगों को और टॉपिक देखना है। दूसरा हम यहाँ संरक्षण के तरीकों की बात करेंगे और जब जैव विविधता का संरक्षण किया जा रहा है तो ये दो तरीकों से किया जाता है। एक हम कहते हैं इन सीटू और दूसरा हम कहते हैं एक्स सीटू। इन सीटू और एक्स सीटू वो दो तरीके हैं जिसके माध्यम से राष्ट्रीय स्तर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता के संरक्षण का प्रयास किया जाता है। अब अगर हम इन सीटू की बात कर लें तो ये स्वस्थानीय संरक्षण की व्यवस्था है और यदि हम एक्स सीटू की बात कर लें तो ये पर स्थानीय संरक्षण की व्यवस्था है। तो एक स्वस्थानीय संरक्षण, दूसरा पर स्थानीय संरक्षण। अगर हम स्वस्थानीय संरक्षण की बात कर लें तो इसमें हम लोगों को इंपॉर्टेंटली तीन चीजें दिखाई पड़ती हैं, जैसे कि वन्य जीव अभ्यारण्य, दूसरा राष्ट्रीय पार्क, तीसरा जैव आरक्षित क्षेत्र। इसकी इंग्लिश टर्मिनोलॉजी अगर देखें तो ये होता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, ये होता है नेशनल पार्क, ये होता है बायोस्फीयर रिजर्व्स। ये तीनों व्यवस्था में देखने को मिलती है। इसके अलावा हम लोग जब वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करते हैं तो इससे जुड़ी एक और अवधारणा, इसको हम कहते हैं पक्षी अभ्यारण्य। बर्ड सेंचुरीज जो है वो भी हमारे देश में अलग-अलग स्थापित की गई हैं। ये स्वस्थानीय संरक्षण है। स्वस्थानीय संरक्षण क्या होता है तो ये ध्यान रखिएगा कि जब जीवों को उनके प्राकृतिक निवास पर ही संरक्षण करने का कार्य किया जाए, जहां उनको हम लोग व्यवस्थित वातावरण देखते हैं, जहां वे शुरू से रह सकते हैं, उनके रहने की पर्याप्त, आ, जो वातावरण है, जो सुविधाएं उन्हें ऑलवेज प्रकृति से मिली हुई हैं, उन स्थानों पर जब जीवों के संरक्षण का काम किया जाता है तो उसे स्वस्थानीय या इन सीटू संरक्षण में हम रखते हैं। और पर स्थानीय संरक्षण का मतलब कि जीवों को या वनस्पतियों को उनके प्राकृतिक परिवेश से अलग रखकर संरक्षण करने का कार्य किया जाए। और इसमें आपको जो इंपॉर्टेंटली दिखाई पड़ेगा वो जीन बैंक दिखाई पड़ेगा। जब हम जीन बैंक की बात करते हैं तो जिन जंतुओं या जिन वनस्पतियों की प्रजातियों पर नष्ट होने का खतरा होता है, उन जंतुओं, उन वनस्पतियों की प्रजाति के जीन्स को सेव कर लिया जाता है जीन बैंक में, ताकि जरूरत पड़ने पर उस प्रजाति को जीन्स के माध्यम से डेवलप किया जा सके। दूसरा है इसमें जीन पूल, और तीसरा इसमें आपको देखने को मिलता है दोस्तों चिड़ियाघर। अब ये चिड़ियाघर की जो अवधारणा है, इसको आप लोग समझिए कि चिड़ियाघर, जू जैसी जो अवधारणा है वो क्यों लाए गए थे। जू की अवधारणा जब लेकर आए थे तो उसके पीछे उद्देश्य था कि विशेष प्रकार के जीवों का उनको उनके प्राकृतिक परिवेश से अलग रखकर संरक्षण करना। आज अगर हम बात करें जू, तो ये एक मनोरंजन का और पैसा कमाने का माध्यम बन चुके हैं। आज आप जाइए जू में तो वहां आपके सामने जानवरों की प्रदर्शनी लगी होती है। लोग जाते हैं, तरह तरह से जानवरों को देखते हैं और कई प्रकार के लोग उन्हें जाके छेड़ते भी, परेशान भी करते हैं। अब सोचिए कि सुबह से लेकर शाम तक एक जीव चिड़ियाघर के एक पिंजरे में बंद है, उसे दिन भर हजारों लोग जाकर देखते हैं तो वो कितना डिस्टर्ब होता होगा, जबकि वो वही जीव है जो अपने जंगली परिवेश में एकांत में रहता है, अपने प्राकृतिक वातावरण में रहकर आनंद का जीवन जीता है। तो जू का जो सिस्टम है वो लाने के पीछे कारण ये था कि जीवों का अलग रखकर संरक्षण किया जा सके, उन्हें विशेष ध्यान दिया जा सके, उनकी संख्या को बढ़ाया जा सके। परंतु आज उसका जो माध्यम है, जो मीन है, वो मनोरंजन के साधन के तौर पर हो गया है और मोटा राजस्व, मोटा पैसा कमाने का साधन बनाने मात्र हो गया है, जिससे जीवों को कष्ट होता है। तो जहां संरक्षण उद्देश्य हुआ करता था, वहां कहीं ना कहीं मनोरंजन उद्देश्य आज हो गया। तो ये एक नकारात्मक पक्ष हमें देखने को मिला है। लेकिन बहरहाल एक्स सी टू संरक्षण की व्यवस्था में चिड़ियाघर आते हैं। इसमें आपको अलग-अलग वनस्पति उद्यान देखने को मिलेंगे दोस्तों। वनस्पति उद्यान जो होते हैं वो भी इसी का ही एक रूप होता है। तो ये सभी के सभी क्या है, एक्स सी टू संरक्षण के व्यवस्था है। एग्जाम में आप लोगों से क्वेश्चन पूछेगा कि पर्यावरण के पर स्थानीय संरक्षण की व्यवस्था में क्या-क्या शामिल है, तो यही चीजें आपको दिखाई पड़ती हैं। और जबकि इन सीटू संरक्षण में आपको ये चार चीजें इंपॉर्टेंटली देखना है। हम इन सभी चीजों पर डिस्कशन करने वाले हैं, बराबर है। तो ये संरक्षण की मैंने आप लोगों को चीजें बताई। अब यहां आप ये समझिए कि जब हम, अ, बात करते हैं वन्यजीव अभ्यारण्य की, जब हम बात करते हैं राष्ट्रीय उद्यानों की, तो हमें इनका अर्थ भी समझ में आना चाहिए। इनका अर्थ हमें समझ में आना चाहिए। तो यहां हम देखें कि जब हम वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करेंगे, वन्यजीव अभ्यारण्य, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये क्या है? ये एक संरक्षण का छोटे स्तर की व्यवस्था है, छोटे स्तर की व्यवस्था है और इसका साइज आपको कोई बड़ा नहीं दिखाई पड़ेगा। इसका उद्देश्य होता है विशेष प्रकार के जीव या वनस्पति प्रजाति का संरक्षण। क्लियर? किसी विशेष प्रकार के जीव के संरक्षण के लिए बना दिए जाते हैं। किसी भी प्रकार की विध्वंसक जो कार्यवाही है इंसानों की वो यहाँ नहीं होती। ना आप यहाँ पशु चरा सकते हो, ना यहाँ आप लकड़ी काट सकते हो, ना ही आप किसी जानवर का शिकार कर सकते हो। दूसरा हम अगर यहाँ व्यवस्था देखें तो वो होता है राष्ट्रीय पार्क। राष्ट्रीय पार्क भी इसी प्रकार की व्यवस्था है। एक बहुत बड़े क्षेत्रफल के अंतर्गत हम राष्ट्रीय पार्क घोषित कर देते हैं। कोई जंगल का क्षेत्र है, उस जंगल के क्षेत्र में कई प्रकार के जीव जंतु रहते हैं और लगता है कि उसको संरक्षण करने की जरूरत है तो उसे राष्ट्रीय पार्क घोषित कर दिया जाता है और उसके संरक्षण का काम किया जाता है। यहाँ पर भी किसी भी प्रकार की विध्वंसक कार्यवाही नहीं हो सकती। ना आप यहाँ पर पेड़ पौधों को काट सकते हो, ना आप यहाँ पर जीव जंतुओं का शिकार कर सकते हो, ना आप यहाँ पर किसी भी प्रकार की लकड़ी चुनने का काम कर सकते हो, ना आप यहाँ पर अपना आवास बना सकते हो। हर प्रकार की मानवीय गतिविधि जो होती है इसमें प्रतिबंधित होती है। राष्ट्रीय पार्क हम इसे कहते हैं। जब हम तीसरी बात करेंगे तो ये होता है जैव आरक्षित क्षेत्र। ये जैव आरक्षित क्षेत्र जो है ये क्या है? तो ये वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय पार्क की तुलना में सबसे बड़ा क्षेत्र होता है। एक राज्य में, एक जिले में, कई अलग-अलग राज्यों में इसका विस्तार हो सकता है। ये कई वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ एरिया होता है और यहाँ हम देखते हैं कि ये भी जीवों का प्राकृतिक परिवेश है, एक पर्यावरण परितंत्र का क्षेत्र है जिसको सरकार जो है वो जैव आरक्षित क्षेत्र के तौर पर घोषित कर देती है। अब देखिए कि इन तीनों में एक बेसिक अंतर क्या है। जब हम वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय पार्क की बात करते हैं तो ये 1972 का जो भारत का वन्यजीव संरक्षण अधिनियम है उसी के अंतर्गत इनकी अधिसूचना की जाती है और ये केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो हम अगर बात करते हैं वन्यजीव अभ्यारण्य की तो ये 1972 के एक्ट के अंतर्गत स्थापित की जाने वाली व्यवस्था है जिनकी अधिसूचना केंद्र व राज्य सरकार द्वारा होती है। और हम इसे साधारण तौर पर देखें तो राष्ट्रीय पार्क सीधे केंद्र सरकार के नियंत्रण में होते हैं और वन्यजीव अभ्यारण्यों में राज्य सरकारें पूरा प्रबंधन का काम करती हैं। लेकिन अगर हम जैव आरक्षित क्षेत्रों की बात करते हैं तो 1972 में जो स्टॉकहोम समझौता हुआ था उसके बाद से हम देखें कि यहाँ पर पहला मानव पर्यावरण समझौता हमें देखने को मिला। उसके बाद जैव आरक्षित क्षेत्र स्थापित करने की परिपाटी शुरू होती है और इसके लिए 1973 से हम इस व्यवस्था को प्रारंभ होते देखते हैं। क्लियर? और हमारे देश में अगर हम इसकी बात करें तो दोस्तों आज हमारे देश में साढ़े पांच सौ से ज्यादा वन्यजीव अभ्यारण्य हैं और लगभग 106 के आसपास हम राष्ट्रीय पार्क देखते हैं। साथ ही साथ 18 हमारे देश में जैव आरक्षित क्षेत्र की व्यवस्था दिखाई पड़ती है। जैव आरक्षित क्षेत्र जो होता है इसे तीन भागों में हम लोग डिवाइड करके देखते हैं। तीन भाग इसके अलग-अलग होते हैं। इसमें इसका जो सबसे बाहर का क्षेत्र होता है इसे हम बोलते हैं संक्रमण क्षेत्र, इसको हम बोलते हैं बफर जोन और इसको हम बोलते हैं कोर जोन। अब इसमें ये तीनों क्षेत्र हैं, इसमें पर्याप्त अंतर है। जो कोर होता है इसमें किसी भी प्रकार की मानवीय गतिविधि की अनुमति नहीं होती, यहां आप प्रवेश तक नहीं कर सकते, ध्यान रखिएगा। सेकंड नंबर का जो जोन होता है इसको हम बफर जोन कहते हैं। यहां पर आंशिक रूप से मानवीय गतिविधि की अनुमति होती है, जैसे शोध का काम करना है, रिसर्च का काम करना है, जंतु की गणना का काम करना है, इस प्रकार के जो काम होते हैं वो यहाँ किए जा सकते हैं। और दूसरे काम जिसमें मानवीय आवास की स्थापना हो, लकड़ी बीनने का काम हो, जंगल की कटाई का काम हो, ये बिल्कुल नहीं किया जा सकता। इसी प्रकार से संक्रमणशील जो क्षेत्र होता है, इस क्षेत्र में जनरली प्रतिबंध बहुत कम होते हैं। यहाँ पर मानव साधारणतः लकड़ी बीनने का काम कर सकता है, यहाँ पर विचरण कर सकते हैं, आप घूमने फिरने का काम कर सकते हैं, कई बार यहाँ पर आवास भी दिखाई पड़ते हैं, लेकिन विध्वंसकारी गतिविधि यहाँ पर भी प्रतिबंधित होती है। और ये जो बाहर का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में ये माना जाता है कि जो स्थानीय निवासी हैं वो एक, एक सक्रिय सहयोग करेंगे जैव विविधता के संरक्षण के लिए। तो ये जैव आरक्षित क्षेत्रों के हम लोगों को तीन, अ, जोन दिखाई पड़ती हैं जिस हिसाब से जैव आरक्षित क्षेत्र को स्थापित किया गया है। तो ये हमने वन्यजीव अभ्यारण्य, हमने राष्ट्रीय पार्क और जैव आरक्षित क्षेत्रों की व्यवस्था को समझा है। क्लियर है? अब यहां पर हम एक-एक करके इनके डिटेल को देखेंगे। इसी प्रकार से एक और व्यवस्था हमें देखने को मिलती है पक्षी अभ्यारण्य की। दोस्तों हमारे देश में विविध प्रकार के पक्षियों की संख्या है, पक्षियों की संख्या में भी हम लोगों को विविधता देखने को मिलती है और हमारे देश में प्रवासी पक्षी भी समय-समय पर आते हैं। तो ऐसे में कई सारे ऐसे क्षेत्र हैं जिसको हमारे देश में पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है। ठीक है, तो पक्षियों के संरक्षण के लिए पक्षी अभ्यारण्य घोषित किए गए हैं। विशेष प्रकार की जीव या वनस्पति के संरक्षण के लिए वन्यजीव अभ्यारण्य किए गए हैं। बड़े स्तर पर परितंत्रिक व्यवस्था जीवों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय पार्क घोषित किए गए हैं और ऐसी हमारे देश में जैव बायोस्फीयर रिजर्व जैसी व्यवस्था देखने को मिलती है। अब सबसे पहले हम लोग पक्षी अभ्यारण्य की लिस्ट देख लें। जब हम पक्षी अभ्यारण्य की बात करेंगे तो हमारे देश में जो महत्वपूर्ण पक्षी अभ्यारण्य है उसमें आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा घाना पक्षी विहार। ये घाना पक्षी विहार जो है ये भरतपुर राजस्थान में है। इसके बाद हम लोग देखें रंगनथिट्टु पक्षी अभ्यारण्य, ये मैसूर में है कर्नाटक में। वेदाथंगल पक्षी अभ्यारण्य कांचीपुरम तमिलनाडु में है।
मालापट्टी पक्षी अभ्यारण्य नेल्लोर आंध्र प्रदेश में है। सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य गुरुग्राम हरियाणा में है। सलीम अली पक्षी विहार चिराव गोवा में है। याद रखिएगा, सलीम अली जो रहे हैं, इनका पक्षियों के संरक्षण के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कदम काम हमें देखने को मिलता है, इसलिए भारत के पक्षी पुरुष के तौर पर हम सलीम अली को जानते हैं। कौंडिन्या पक्षी विहार चित्तूर आंध्र प्रदेश में है। चिल्का झील पक्षी विहार उड़ीसा में है, याद रखिएगा। और यहाँ पर कुमाराकोम या बेम्बानाथ पक्षी अभ्यारण्य जो है वो केरल में दिखाई पड़ता है। तो ये प्रमुख पक्षी अभ्यारण्य है, इनकी लिस्ट आप लोगों को ध्यान रखना है। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या तो एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछेगा कि घाना पक्षी विहार किस प्रदेश में है, तो राजस्थान, किस क्षेत्र में आता है, तो भरतपुर। यहां से क्वेश्चन डेफिनेट एग्जाम में आते हैं और आपको इसकी तैयारी होना चाहिए। पक्षी अभ्यारण्य की बात करें तो हम लोग इसके बाद जैव आरक्षित क्षेत्र आते हैं। जब हम लोग जैव आरक्षित क्षेत्र की बात करते हैं तो हमारे देश में हमें 18 जैव आरक्षित क्षेत्र देखने को मिलते हैं। कितने? 18। अब जैव आरक्षित क्षेत्र बायोस्फीयर रिजर्व क्या होते हैं ये तो आपको मैं बता चुका हूं। हम 18 के 18 जैव आरक्षित क्षेत्रों को शॉर्ट में यहां पर देख लेंगे, आप लोग इसको स्क्रीनशॉट करके ले लीजिएगा। यहां पहला है दोस्तों नीलगिरी। नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र भारत का पहला जैव आरक्षित क्षेत्र, ये ध्यान रखिएगा, और ये 1986 में बनाया गया था। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि भारत का पहला जैव आरक्षित क्षेत्र कौन सा है, तो नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र है, जो कि तमिलनाडु में और इसके बाद हम केरल और कर्नाटक में देखते हैं। तो ये 1986 में बनाया गया, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक में इसका विस्तार है। अब जनरली आप इसको ऐसे देख सकते हैं, ये भारत जो है इसका ये दक्षिण का इलाका रहा और यहां पर आपको पश्चिमी घाट पर्वत और ये आपको पूर्वी घाट पर्वत दिखाई पड़ेगा। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का जो गिठान है, ज्वाइंट है, यहां पर नीलगिरी है और इसका एक हिस्सा कर्नाटक में, एक हिस्सा केरल में, एक हिस्सा तमिलनाडु में खुलता है। तो ऐसे में यहीं पर नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र 1986 में भारत सरकार ने स्थापित करवा दिया और ये वायनाड, नागरहोल, बांदीपुर, मुदुमलाई, नीलांबूर, साइलेंट वैली, सुरुवानी पहाड़ी यहां तक फैला हुआ है। तो एक क्वेश्चन, भारत का पहला जैव आरक्षित क्षेत्र कौन सा है, तो नीलगिरी है। दूसरा क्वेश्चन, पहला जैव आरक्षित क्षेत्र कब घोषित किया गया था, तो 1986 में। तीसरा क्वेश्चन, नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र कितने क्षेत्रों में, कितने राज्यों में फैला हुआ, तो तीन में, तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में। इसके बाद दूसरा आता है नंदा देवी। नंदा देवी 1988 में घोषित किया गया जैव आरक्षित क्षेत्र है। ये चमोली, पिथौरागढ़, बागेश्वर जिलों में है। ये तीनों के तीनों क्षेत्र हमें उत्तराखंड में देखने को मिलते हैं। नंदा देवी जो है इसको आप फूलों के घाटी के तौर पर भी देखते हैं। फूलों की घाटी का ये बड़ा क्षेत्र है, जब आप यहाँ घूमने जाएंगे तो आपको यहाँ पर बड़ा आनंद आएगा, क्योंकि फूलों की घाटी का एक विस्तृत क्षेत्र यहाँ दिखाई पड़ेगा। बहुत मनोरम दृश्य यहाँ होते हैं।
आप आराम से यहाँ फोटो खींच सकते हैं। नोकरेक 1988 में बनता है। ये नॉर्थ ईस्ट में स्थापित जैव आरक्षित क्षेत्र है। विशेष तौर पर इसको गारो हिल्स के क्षेत्र में हम मेघालय में देखते हैं। तो नोकरेक से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी प्रकार से अगला जैव आरक्षित क्षेत्र जो है वो ग्रेट निकोबार है, जो अंडमान निकोबार का हिस्सा है। ये 1989 में घोषित किया गया था। नेक्स्ट है मन्नार की खाड़ी जैव आरक्षित क्षेत्र, ये 1989 में घोषित किया गया। भारत एवं श्रीलंका के सम्मिलित क्षेत्र में हमें यह दिखाई पड़ता है, तमिलनाडु क्षेत्र में आता है मन्नार की खाड़ी के अंतर्गत। क्लियर है? अब यहाँ एक और चीज समझ लें कि मन्नार की खाड़ी का क्षेत्र तो जल क्षेत्र होता है, तो जब आप जैव आरक्षित क्षेत्र देखते हैं तो ये जैव आरक्षित क्षेत्र जो होते हैं ये स्थल पर भी हो सकते हैं और यही जैव आरक्षित क्षेत्र जो होते हैं जल में भी हो सकते हैं, दोनों के होते हैं। इनका उद्देश्य एक तो संरक्षण करना होता है, दूसरा विकासात्मक होता है, तीसरा संवर्धन करना होता है। तो अगर मन्नार की खाड़ी को जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है तो इसमें सोचने की स्थिति ज्यादा नहीं है, क्योंकि जैव आरक्षित क्षेत्र में जल परितंत्र भी आते हैं और स्थल परितंत्र भी आते हैं। तो मन्नार की खाड़ी को 1989 में आप जैव आरक्षित क्षेत्र के तौर पर देखते हैं। इसी प्रकार से नेक्स्ट है मानस। मानस को 1989 में जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया। प्रमुख तौर पर असम में आपको मानस दिखाई पड़ता है और मानस जैव आरक्षित क्षेत्र जो है वो एक सिंग वाले गैंडे के लिए बहुत ज्यादा चर्चे में होता है। इसके अलावा यहाँ पर हाथियों की जो विशेष प्रजाति मिलती है इसके कारण ये चर्चा में रहता है। सुंदरवन पश्चिम बंगाल में है दोस्तों, 1989 में इसको भी जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया। गंगा ब्रह्मपुत्र नदी का जो डेल्टा का प्रदेश है, यहाँ जैव विविधता की दृष्टि से एक संपन्न प्रदेश है, इसलिए इसको जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया। सिमलीपाल उड़ीसा में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है और 1994 को इसको जैव आरक्षित क्षेत्र के तौर पर हम देखते हैं, ये ध्यान रखिएगा। क्लियर है? इसी प्रकार से आपको नेक्स्ट दिखेगा डिब्रू सैखोवा। डिब्रू सैखोवा जो है ये असम में आने वाला जैव आरक्षित क्षेत्र है, जिसको 1997 में घोषित किया गया है। देहांग दिबांग 1998 में घोषित किया गया है, अरुणाचल प्रदेश का जैव आरक्षित क्षेत्र है। पचमढ़ी, पचमढ़ी मध्य प्रदेश में सतपुड़ा माउंटेन रेंज की सबसे ऊंची चोटी है, याद रखिएगा कौन सी, धूपगढ़। और इस पूरे प्रदेश को 1999 में जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया और मध्य प्रदेश के बैतूल, होशंगाबाद, छिंदवाड़ा क्षेत्रों में इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है दोस्तों। इसके बाद कंचनजंगा आता है, ये सन 2000 में घोषित किया गया जैव आरक्षित क्षेत्र है। कंचनजंगा पर्वत श्रृंखला और सिक्किम का जो इलाका है वहां आपको ये देखने को मिलेगा। अगस्त्य मलाई 2001 में घोषित किया गया जैव आरक्षित क्षेत्र है। केरल में विशेष तौर पर यह आपको दिखाई पड़ता है। अमरकंटक अचानक मार्ग जो है इसको 2005 में जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया। अनूपपुर, डिंडोरी और छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में आपको देखने को मिलेगा। इसी प्रकार से कच्छ, कच्छ गुजरात में है दोस्तों, विशेष परितंत्र के लिए जाना जाता है और 2008 के आसपास इसे जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है। ठीक इसी प्रकार से कोल्ड डेजर्ट जो है हिमाचल प्रदेश लद्दाख के इलाके में, इसको 2009 में जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है। शेषाचलम हिल्स जो है वो आंध्र प्रदेश में है, 2010 में इसको जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया। अब यहाँ ध्यान रखिएगा कि शेषाचलम के जो जंगल होते हैं ये पूरी पृथ्वी पर हमारे वैश्विक स्तर पर हम देखें तो एकमात्र ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ लाल चंदन दिखाई पड़ता है। तो लाल चंदन के लिए आपको शेषाचलम के जंगल आंध्र प्रदेश फेमस दिखाई पड़ेंगे। और आपने जब पुष्पा फिल्म देखी होगी जिसका पार्ट वन में लाल चंदन की तस्करी का एक व्यवस्था बताई गई है, वो शेषाचलम के जंगल से संबंधित है, ये ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार से नेक्स्ट है आपका अठारहवां जैव आरक्षित क्षेत्र पन्ना। पन्ना में 2011 में जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है। तो ये 18 के 18 जैव आरक्षित क्षेत्र रहे जो भारत में मौजूद हैं, पूरब से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक भारत के अलग-अलग जैव आरक्षित क्षेत्रों के बारे में आप लोगों ने जान लिया है। अब यहां से एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, चूंकि आप पीएससी अगर देते हैं, फोकस करते हैं, तो मध्य प्रदेश के पूछे जाएंगे वहां पर ज्यादातर। इसके बाद हम देखें कि ये जो जैव आरक्षित क्षेत्र हैं इसमें से कई सारों को यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है। यहां देखिए कि नीलगिरी जो है इसको सन 2000 में यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया, मन्नार की खाड़ी को 2001 में, सुंदरबन के क्षेत्र को 2001 में, नंदा देवी को 2004 में यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया। इसी प्रकार से पचमढ़ी को 2009 में, नौकरेक को 2009 में, सिमलीपाल को 2009 में, अमरकंटक अचानक मार्ग को 2012 में यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया। इसमें ग्रेट निकोबार 2013 में, अगस्त्य मलाई को 2016 में, कंचनजंगा को 2018 में और पन्ना को 2020 में यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया। अब यह समझने वाली बात यह है कि सबसे नया जैव आरक्षित क्षेत्र का इलाका जो यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है वो पन्ना है 2020 में। और यहाँ ये भी ध्यान रखिएगा कि जो नीलगिरी का जैव आरक्षित क्षेत्र है ये भारत का पहला जैव आरक्षित क्षेत्र था जो 1986 में स्थापित हुआ था। ये जैव आरक्षित क्षेत्र आप जानते हैं कि तमिलनाडु में, यही जैव आरक्षित क्षेत्र जो है ये केरल और यही जैव आरक्षित क्षेत्र जो है कर्नाटक के इलाकों में नीलगिरी के पहाड़ी के आसपास के पूरे क्षेत्र में विस्तृत है। और पहले जैव आरक्षित क्षेत्र होने के साथ साथ सन 2000 में यूनेस्को की सूची में शामिल होने वाला, यूनेस्को की सूची में शामिल होने वाला पहला जैव आरक्षित क्षेत्र भी नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र ही माना जाता है, ये ध्यान रखना है। जो जीवों की विभिन्न प्रजातियों के लिए एक महत्वपूर्ण स्थल के तौर पर देखा जाता है, ये ध्यान रखना है। ओके, चलिए, तो ये हम लोगों ने जैव आरक्षित क्षेत्रों की बात कर ली है। यहां आप लोग समझिए कि हम लोग जब जैव आरक्षित क्षेत्र की बात करते हैं तो ये केवल 18 थे। जब हम लोग पक्षी अभ्यारण्य की बात करते हैं सिर्फ कम थे। अब हम लोगों ने तीन चीजों को तो इंपॉर्टेंटली देखा था, वन्यजीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय पार्क और जैव आरक्षित क्षेत्र। 18 के 18 जैव आरक्षित क्षेत्र हम लोगों ने चर्चा कर ली। अब रह गए वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान। तो राष्ट्रीय उद्यानों पर, वन्यजीव अभ्यारण्यों पर एक अलग से स्पेशल लेक्चर मैं आप लोगों के सामने करूंगा। ये ध्यान रखिए कि 100 से ज्यादा राष्ट्रीय पार्क और 500 से ज्यादा वन्यजीव अभ्यारण्य हमारे देश में है। क्या सबके सब याद करने पड़ेंगे एग्जाम की दृष्टि से? सब नहीं करने पड़ेंगे। मैं आप लोगों के साथ कुछ इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्यों पर चर्चा करूंगा और ये ध्यान रखिएगा कि वहीं से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, बराबर है। तो अगले लेक्चर में हम उस पर बात करेंगे, लेकिन फिलहाल हम देखते हैं कि वन्य जीवों के या जैव विविधता के संरक्षण के लिए कौन-कौन से परियोजनाएं चलाई जा रही है। देखिए क्या होता है कि इस दुनिया में अलग-अलग प्रकार के जीव जंतु भारत में भी है, तो इन जीवों को अगर हम लोगों को संरक्षित करना है तो इसके लिए हमें एक विशेष प्रोजेक्ट चलाने की जरूरत होगी। और ये जो विशेष प्रोजेक्ट हम लोग चलाएंगे ना, ये पर्टिकुलर उस जीव के संरक्षण पर बहुत इंपॉर्टेंट फोकस करेगा। तो ऐसे संरक्षण के लिए हम लोग देखते हैं कि हंगुल मृग परियोजना, हंगुल मृग परियोजना जो है ये 1970 में शुरू की गई थी। ध्यान रखिएगा ये जो हंगुल मृग है ना, इसको कश्मीरी स्टैग भी कहते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि कश्मीरी स्टैग किसे कहा जाता है, हंगुल मृग को कहा जाता है। और इसका संरक्षण जम्मू कश्मीर के दाचीगम नेशनल पार्क में किया जा रहा है। एग्जाम में यह भी क्वेश्चन पूछता है कि हंगुल मृग का संरक्षण किस नेशनल पार्क में किया जा रहा है, तो दाचीगम नेशनल पार्क में किया जा रहा है। 1970 में इसको संरक्षण करने का प्रोजेक्ट शुरू हुआ था। इसको संरक्षण क्यों किया जा रहा है? क्योंकि ये आईयूसीएन जो संस्था है इसकी रेड लिस्ट जो है उसमें है, मतलब ये एक संकटग्रस्त जीव के तौर पर है, इसकी संख्या पृथ्वी पर बहुत सीमित है, इसलिए इसका संरक्षण बहुत जरूरी है। ध्यान रखिएगा, इसके संरक्षण को ध्यान में रखते हुए जम्मू कश्मीर के राष्ट्रीय पशु के तौर पर आप हंगुल मृग को देखते हो। हंगुल मृग जो होगा ये जम्मू कश्मीर के राष्ट्रीय पशु के तौर पर शामिल है और जो बड़े बड़े पर्वत क्षेत्र हैं वहां ये फटाफट छलांग लगा लगा कर कूद कर इधर से चला जाता है, तो ये बहुत विशेष जीव है। सेकंड आपको देखिएगा गंगा के डॉल्फिन। दोस्तों गंगा के जो डॉल्फिन है इसको आप राष्ट्रीय जलीय जीव के तौर पर देखते हैं। राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है या राष्ट्रीय मछली क्या है, तो आप डॉल्फिन को देखते हैं। डॉल्फिन जन्म से अंधी होती है, क्लियर, इसका सेंस जो होता है बहुत तेज होता है। भारत, नेपाल, बंगाल की गंगा ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र की जो व्यवस्था है वहां पर आपको देखने को मिलती है। अगर हम जलीय परितंत्र की दृष्टि से देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट होती है डॉल्फिन। पानी को शुद्ध करने में इसका एक इंपॉर्टेंट रोल दिखाई पड़ता है।
जैव विविधता में इसके महत्व को देखते हुए इसके संरक्षण के लिए डॉल्फिन जो प्रोजेक्ट है वो भारत में चलाया जा रहा है और इसीलिए इसको भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव भी घोषित किया गया है। राष्ट्रीय मछली के तौर पर आप डॉल्फिन को देखते हैं दोस्तों। मीठे पानी के क्षेत्रों में विशेष तौर पर डॉल्फिन का आवास होता है। वर्तमान में देखें गंगा का, ब्रह्मपुत्र का जो क्षेत्र है इसमें आपको जगह-जगह बांध दिखाई पड़ेंगे। बांधों के कारण इनका मार्ग अवरुद्ध हो गया है और प्रदूषण के चलते इस मछली के अस्तित्व पर संकट आ गया है, इसलिए इसको संरक्षित करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। ऐसे ही गेंडा परियोजना दिखाई पड़ेगी। गेंडा परियोजना का प्रारंभ 1987 में किया गया था। गेंडा मतलब राइनो। देखिए, एक सिंग वाला गेंडा जो होता है वो पूरी दुनिया में अगर कहीं मिलता है तो वो भारत के असम में मिलता है। विशेष तौर पर मानस का जो क्षेत्र है अभ्यारण्य का, वहां आपको ये देखने को मिलेगा। और एक सिंग वाला गेंडा जो होता है वो बहुत संकटग्रस्त है। अब इस पे संकट क्यों आया है, इसको क्यों आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल किया गया संकटग्रस्त जीवों की सूची में, क्यों इसके संरक्षण के लिए अलग से भारत सरकार को गेंडा परियोजना चलानी पड़ रही है, राइनो प्रोजेक्ट चलाना पड़ रहा है, तो कारण है इसका अवैध शिकार। दोस्तों क्या होता है कि जो सिंग है गेंडे का, उसको लेकर एक तथ्य प्रचलित है कि ये सिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसकी यूज अलग-अलग प्रकार की दवाइयों को बनाने में किया जा सकता है और ये माना जाता है कि गेंडे का एक सिंग जो होता है, एक सिंग वाले गेंडे का, अगर उसको बेचा जाए तो उसकी मार्केट में कीमत करोड़ों में होती है, इतनी उपयोगिता होती है। तो इसके सिंग के लिए इसका अवैध शिकार लगातार होता रहा है, जिसके चलते एक सिंग वाले गेंडे की संख्या कम होती जा रही है और भारत सरकार को इसके लिए गेंडा प्रोजेक्ट चलाना पड़ रहा है। तो ये गेंडा प्रोजेक्ट जो है वो 1987 से शुरू किया गया, लेकिन ध्यान रखिएगा एक सिंग वाला गेंडा केवल भारत के असम क्षेत्र में आपको दिखाई पड़ेगा और इसकी संख्या बहुत ही कम बची हुई है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो यहां हम लोगों ने गेंडा प्रोजेक्ट की बात की, डॉल्फिन प्रोजेक्ट की बात की और हंगुल मृग प्रयोग की बात की, ये ध्यान रखें, ठीक है। अब हम लोग आगे अगर देखें तो अगले प्रोजेक्ट जो है उसमें आपको दिखाई पड़ेगा कस्तूरी मृग। <clears throat> देखिए कस्तूरी मृग पहाड़ी क्षेत्रों में, ठंडे प्रदेशों में पाए जाने वाला हिरण की, डियर की एक प्रजाति है और ये केवल नर में, मेल में ही मिलती है, फीमेल में कस्तूरी मृग नहीं होते हैं। उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य में 1970 से इसके संरक्षण का प्रोजेक्ट चल रहा है। इसके लिए शिकारी देवी अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश और बद्रीनाथ अभ्यारण्य उत्तराखंड को भी शामिल किया गया है। कस्तूरी मृग जो है एक विशेष प्रकार के हिरण की प्रजाति है जो भारत में मिलता है, इसके अलावा हमें दूसरे क्षेत्रों में जनरली नहीं देखने को मिलता।
थोमिन परियोजना एक संगाई हिरण के लिए प्रयोग किया जाने वाला शब्द है। 1977 से इसके संरक्षण के लिए काम चल रहा है। और जब आप मणिपुर जाएंगे तो मणिपुर में आपको एक झील मिलेगी जिसका नाम है लोकटक झील। ये लोकटक झील जो है यहाँ पर एक अभ्यारण्य है, इसका नाम है केबुल लामजाओ अभ्यारण्य। ये केबुल लामजाओ अभ्यारण्य जो इसके बारे में मैं भारत के राष्ट्रीय उद्यानों पर डिस्कशन के दौरान डिटेल में जाऊंगा। ये विश्व का एकमात्र तैरता हुआ अभ्यारण्य है और यहाँ पर हिरण की एक विशेष प्रजाति मिलती है जिसे आप थोमिन कहते हैं, संगाई हिरण के तौर पर इसे जानते हैं। इसके संरक्षण के लिए 1977 से परियोजना चल रही है। याद रखिएगा कि थोमिन हिरण की एक प्रजाति है और इसे डांसिंग डियर के नाम से भी जाना जाता है। तो ये केबुल लामजाओ में संरक्षित किए जाने वाला एक इंपॉर्टेंट हिरण की प्रजाति है, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद हम नेक्स्ट देखें तो टर्टल कछुआ परियोजना चल रही है। कछुआ परियोजना का प्रारंभ जो है वो 1975 में किया गया। भीतरकनिका वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये हमें उड़ीसा में दिखाई पड़ता है और यहां से इसका प्रारंभ किया गया। इसके अलावा उड़ीसा में ही गहीर माथा और नंदनकानन राष्ट्रीय क्षेत्र जो है यहाँ पर भी कछुए के संरक्षण का काम होता है। ऑलिव रिडले कछुआ जो है ये जैतून ऑलिव के भांति इसका रंग होता है, इसलिए इसे ऑलिव रिडले कहते हैं। ये दुनिया के सबसे छोटे कछुए की प्रजाति है जो विशेष तौर पर प्रशांत महासागर के क्षेत्र में हमें दिखाई पड़ता है। इसके संरक्षण के लिए भी यहाँ पर काम किया जा रहा है, क्योंकि साल के एक समय में ऑलिव रिडले कछुए जो होते हैं उड़ीसा के इस तट पर हमें देखने को मिलते हैं। तो कछुआ परियोजना भी बड़े पैमाने पर हमारे देश में चलाई जा रही है। और ध्यान रखिए, कछुए को घर में रखना कानूनी रूप से अपराध घोषित किया गया, इसलिए आप कछुए को जनरली घर में नहीं रख पाते हैं। तो ये एक संकटग्रस्त जीवों की सूची में शामिल है ऑलिव ऑलिव रिडले, जिसका संरक्षण किया जा रहा है। गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट, देखिए गिद्ध जो है उसको हम लोग बोल सकते हैं कि प्रकृति के सफाई कर्मी के तौर पर देखते हैं, सफाई कर्मी के तौर पर देखें, और इसे हम एक आ, इसे हम बोल सकते हैं अपघटनकर्ता के तौर पर, अपघटन कर्ता के तौर पर इसे देखते हैं। जो मृत जीव जंतु होते हैं, सड़े गले जीव जो हो जाते हैं, उनको खाने वाले जीव होते हैं, इनको वल्चर कहते हैं। इनका भी परिस्थिति के तंत्र में एक इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि ये मरे हुए जीवों के अवशेषों को खत्म करने का काम करते हैं। अगर गिद्ध ना हो तो सोच लीजिए कितने सारे सड़े गले जीव जंतु हो जाएंगे। इनकी संख्या में निरंतर कमी हो रही है और इनकी संख्या में निरंतर कमी के कारण 2006 में इनके लिए प्रोजेक्ट चालू किया गया और इनके लिए जो कार्यक्रम चालू किया उससे हम बोलते हैं save, saving Asia's vultures from extinction. ये सेव कार्यक्रम किसके लिए चलाया जा रहा है? तो गिद्धों के संरक्षण के लिए चलाया जा रहा है, ये ध्यान रखिएगा। अब गिद्धों पर संकट दो चीजों से, एक तो इनका शिकार, दूसरा इनके आवासों को क्षति होना, तीसरा इनके लिए पर्याप्त तो बोल सकते हैं कि जो जलवायु परिवर्तन के कारण स्थिति गंभीर हो रही वो इसका कारण है। लेकिन इससे भी बड़ा कारण इसका रहा है डाइक्लोफेनिक। ये डाइक्लोफेनिक जो है ना, ये एक दवा है। ये दवा ऐसी है जो घरेलू स्तर पर जो पशु होते हैं उनके उनके इलाज के लिए प्रयोग की जाती है। अब जनरली क्या होता है कि जैसे ही जो गिद्ध हैं इस दवा के संपर्क में आते हैं, भाई दवा ये पशुओं को दी गई और ऐसे सड़े गले पशुओं को किसने खा लिया, गिद्धों ने खा लिया, इसकी वजह से गिद्धों की मृत्यु हो रही है। तो इस डाइक्लोफेनिक को प्रतिबंधित किया गया है ताकि गिद्धों की संख्या जो है वो बढ़ सके। और गिद्धों की दृष्टि से देखें तो मध्य प्रदेश में गिद्ध की संख्या में हमें पर्याप्त वृद्धि देखने को मिली है। गिद्ध गणना का कार्य मध्य प्रदेश ने करवाया था, इसीलिए तो इंपॉर्टेंट है ये गिद्ध। इसके अलावा घड़ियाल या मगरमच्छ संरक्षण परियोजना भी चल रही है। 1975 से कछुआ प्रोजेक्ट के साथ घड़ियाल संरक्षण की परियोजना चल रही है। देखिए घड़ियाल और मगरमच्छ में अंतर होता है। मगरमच्छ का मुंह और घड़ियाल का मुंह में बहुत अंतर देखेगा। घड़ियाल का मुंह पतला सा होता है, चोंच जैसा, ये ध्यान रखिएगा। इसके संरक्षण के लिए 1975 से प्रयास किए गए, लेकिन मुरैना, मुरैना में चंबल अभ्यारण्य जो है वो घड़ियाल के संरक्षण के लिए भारत का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। इसके अलावा केन और सोन अभ्यारण्य भी भारत में मध्य प्रदेश में घड़ियाल के संरक्षण के लिए स्थापित किए गए हैं। तो घड़ियालों का इंपॉर्टेंट योगदान है पारिस्थितिकी तंत्र में, जैव विविधता में, इसलिए इनको संरक्षित करने के लिए प्रयास किया गया। एशियाई शेर, गिर शेर परियोजना चल रही है, ये 1973 से चल रही है। देखिए एशियाई बब्बर शेर जो है भारत के गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में ही मिलता है, इसके अलावा कहीं नहीं मिलता। इनकी संख्या जब की गई थी तो लगभग 500 के आसपास इनका कैलकुलेशन था और इनके लिए कूनो पालनपुर नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश के श्योपुर क्षेत्र में, उसको भी चुना गया था ताकि इनको यहां पर भी रख के संरक्षित करेंगे। हालांकि उस पर काम चल रहा है और चीता प्रोजेक्ट वहां पर लेकर आ गई सरकार, चीतों को वहां पर संरक्षित किया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ एशियाई शेर सिर्फ भारत के क्षेत्र में मिलते हैं और खाद्य श्रृंखला में टॉप पर ये मौजूद होते हैं। इनके संरक्षण को ध्यान में रखते हुए गिर में शेर परियोजना चलाई जा रही है। लाल पांडा परियोजना, लाल पांडा एक विलुप्त होने की कगार पर स्थित जंतु है। प्रमुख तौर पर यह चाइना के क्षेत्र में मिलता है, लेकिन भारत में जब हम बात करें तो भारत का जो अरुणाचल प्रदेश है, भारत का जो मणिपुर सिक्किम का क्षेत्र है, भारत में असम का जो क्षेत्र है, वहां पर आपको ये पांडा देखने को मिलता है। और विशेष तौर पर इसके संरक्षण का कार्यक्रम 1996 से भारत में चल रहा है। Padmaja Naidu Himalayan zoological park Darjeeling जो है, इसमें इसके संरक्षण का काम किया जा रहा है। इस लाल पांडा को आप केट वियर के नाम से भी जानते हैं। पांडे की लाल और काले पांडे हम लोगों को देखने को मिलते हैं। काला पांडा जो है वो उसकी संख्या पर्याप्त है, परंतु लाल पांडा बहुत दिक्कत में है। एलिफेंट प्रोजेक्ट, हाथी परियोजना। दोस्तों हाथी हमें नॉर्मली सड़कों पर विभिन्न लोगों के पास पालतू जानवर के तौर पर दिखता है। हाथी भी संकटग्रस्त हो सकता है ये सोच नहीं सकते थे, लेकिन आज है। हाथी जो है वो विभिन्न कारणों से कम होता जा रहा है। इसका शिकार हो हाथी दांत के लिए, या फिर रेल की पटरियों से, बिजली के खंभों से, शहरीकरण के कारण, मार्ग परिवर्तित होने के कारण, जब इनके आवास नष्ट होते जा रहे हैं इसके कारण हाथियों की संख्या में कमी हमें देखने को मिली है। 2017 के आसपास जब हाथियों की गणना की गई थी भारत में तो तेईस हजार के आसपास हाथी भारत में थे। सोच लीजिए कि भारत में मात्र तेईस हजार के आसपास ही हाथी हमें दिखाई पड़ते हैं, कितने कम हैं। तो ऐसी स्थिति में इनके संरक्षण की जरूरत पड़ी। हाथी एक उष्णकटिबंधीय जलवायु में रहने वाला जंतु होता है। पृथ्वी पर स्थल पर हम देखें सबसे बड़ा अगर कोई जीव है तो वो हाथी ही होता है। खाद्य श्रृंखला में इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसलिए इसके संरक्षण के लिए भी प्रयास किए गए। 1991-92 से हाथी परियोजना शुरू की गई। जैसे टाइगर के प्रोजेक्ट, टाइगर के संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट टाइगर चलाया जा रहा है और टाइगर रिजर्व स्थापित किए जा रहे हैं, उसी प्रकार से हाथियों के संरक्षण के लिए एलिफेंट रिजर्व स्थापित किए जा रहे हैं और भारत में लगभग 32 एलिफेंट रिजर्व स्थापित किए जा चुके हैं। ये 32 एलिफेंट रिजर्व 16 अलग-अलग राज्यों में है। मतलब हाथी परियोजना भारत के 16 ऐसे राज्यों में चलाई जा रही है जहां पर हाथियों की संख्या बहुत ज्यादा है। इसमें असम से लेकर केरल तक के समस्त राज्य शामिल हैं। यहां ध्यान रखना है कि हाथियों के संरक्षण के लिए ये जो प्रयास किए गए उसमें पहला जो हाथी रिजर्व है वो झारखंड में स्थापित किया गया। इसका नाम था सिंहभूमि एलिफेंट रिजर्व। ये भारत का पहला एलिफेंट संरक्षण के लिए बनाया गया अभ्यारण्य था। 2010 में हाथी को विरासत पशु का भी दर्जा दिया गया था, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। हाथी दांत की तस्करी को रोकने के लिए हाथी मेरे साथी कार्यक्रम जो है, योजना जो है 2011 में चलाई गई थी। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि हाथी मेरे साथी परियोजना क्यों चलाई गई थी, तो हाथी दांत की तस्करी को रोकने के लिए, उनके संरक्षण के लिए चलाई गई थी। इसी प्रकार से पहला हाथी अस्पताल जो है वो 2018 में मथुरा उत्तर प्रदेश में खोला गया। पहली हाथी पुनर्वास केंद्र यमुना नगर में खोला गया। दोस्तों ध्यान रखिएगा ये हरियाणा क्षेत्र में आता है। पहला एलिफेंट विलेज आमेर राजस्थान में स्थापित किया गया है। हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी करने के लिए, मॉनिटरिंग के लिए माइक ये सेवा प्रारंभ की गई 2013 में। Monitoring of illegal killing of elephant इसको फुल फॉर्म है, ये 2013 तीन में शुरू किया गया, सॉरी। एलिफेंट रिजर्व भारत में अलग अलग देखने को मिलते हैं, जैसे कि पेरियार केरल है, अन्नामलाई तमिलनाडु में है, शिवालिक उत्तर प्रदेश में है, बादलखोल छत्तीसगढ़ में है, खासी हिल्स मेघालय में है, मयूरभंज उड़ीसा में है, सोनितपुर असम में है, इटांकी नागालैंड में। ये हाथी रिजर्व इंपॉर्टेंट है जो हमें दिखाई पड़ते हैं भारत में। तो ये हाथी प्रोजेक्ट, इसके अलावा आपको प्रोजेक्ट टाइगर बाघ परियोजना देखने को मिलती है। दोस्तों 1972 तक हम देखें तो शेर, लॉयन जो है, बब्बर शेर जो है, ये भारत का राष्ट्रीय पशु के तौर पर हमें दिखाई पड़ता है। खास तौर पर हम देखें तो ये व्यवस्था 1969 तक दिखाई पड़ती है। इसके बाद ये देखा गया कि शेर और बाघ, इसमें बाघों की संख्या बहुत ज्यादा कम हो गई थी, तो बोला गया कि बाघ जो है इसके संरक्षण का काम करना चाहिए। तो बाघों के, टाइगर के संरक्षण का काम करना था, तो हमें 1969 के बाद, खास तौर पर 1972 1973 में बाघ जो है वो राष्ट्रीय पशु के तौर पर दिखाई पड़ता है। तो राष्ट्रीय पशु पहले शेर हुआ करता था और बाद में बाघ को राष्ट्रीय पशु बनाया गया है। तो बाघ को राष्ट्रीय पशु बनाया ताकि इसके संरक्षण पर विशेष ध्यान दिया जा सके। और 1973 से ही भारत में बाघ परियोजना का प्रारंभ किया गया, प्रोजेक्ट टाइगर का। और प्रोजेक्ट टाइगर की अगर हम बात करते हैं तो मैनफोर्ड गैनीमिड, ये मैनफोर्ड गैनीमिड जो है ना, ये वैश्विक स्तर पर बाघ परियोजना के जनक माने जाते हैं। वहीं अगर हम भारत में बाघों की बात करें तो कैलाश सांखला जो है, इनका बहुत इंपॉर्टेंट योगदान है, इसलिए इन्हें भारत का बाघ पुरुष, tiger man of India Kailash Sankhala को कहा जाता है। अब यहां पर बाघ परियोजना शुरू कर दी गई, बाघों के संरक्षण के लिए परियोजना शुरू की गई। बहुत इंपॉर्टेंट कदम बाघों के संरक्षण के लिए उठाए जा रहे हैं, ये भी हम लोगों को सोचना है। अब बाघों का संरक्षण करेंगे कैसे, तो इसके लिए टाइगर रिजर्व स्थापित करने का कार्यक्रम शुरू किया 1973 से, और 1973 से ही उत्तराखंड से हम लोग इसको देखते हैं जिम कार्बेट से। जिम कार्बेट से इसका प्रारंभ किया गया और उस समय 9 ऐसे राष्ट्रीय उद्यान थे, क्षेत्र थे जिन्हें प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत बाघ रिजर्व घोषित किया गया। तब से इसको लगातार हम देखते जा रहे हैं कि बाघों के लिए रिजर्व घोषित किए गए और आज भारत में लगभग 55 के आसपास हमें टाइगर रिजर्व देखने को मिलते हैं, जिसमें मध्य प्रदेश का रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व सबसे नवीनतम टाइगर रिजर्व में हमें देखने को मिल रहा है। तो ये टाइगर रिजर्व की व्यवस्था स्थापित की गई प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत, जब बाघों के संरक्षण का काम करना था। तो कौन से अधिनियम के तहत? 1972 के वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के तहत प्रोजेक्ट टाइगर को लाया गया है। केंद्र सरकार का एक इंपॉर्टेंट कार्यक्रम है जिसके अंतर्गत बाघों के संरक्षण पर ध्यान दिया जा रहा है। बाघों का संरक्षण क्यों करना है? क्योंकि बाघ खाद्य श्रृंखला में सर्वोच्च पर होता है, इसके कमी होने से, इसके विलुप्त होने से खाद्य श्रृंखला पूरी तरीके से गड़बड़ हो जाएगी, असंतुलन हो जाएगा पारिस्थितिकी का, इसलिए इसके संरक्षण पर बल दिया जाना बहुत ज्यादा जरूरी माना गया है। अब जब हम प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत टाइगर रिजर्व की बात करते हैं तो याद रखिएगा कि सर्वाधिक टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में है। अगर हम टाइगर रिजर्व की संख्या की बात करें तो मध्य प्रदेश में लगभग आठ हमें दिखाई पड़ते हैं। आठ रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व को मिलाकर हम कहेंगे। पहले सात थे जिसमें सिक्स प्लस वन हम कहते थे, छह राष्ट्रीय उद्यान और एक रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य को मिला लें तो सात टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में पहले से थे।
आठवां जो है वो रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व घोषित करने के बाद हो गया है, तो सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में है। सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम आंध्र प्रदेश का भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। सबसे ऊंचाई पर स्थित टाइगर रिजर्व कौन सा? तो नाम दफा जो टाइगर रिजर्व है ये ये हमें दिखाई पड़ेगा अरुणाचल प्रदेश में, ये भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित टाइगर रिजर्व है। एम ट्राइब्स क्या है? एम ट्राइब जो है वो monitoring system for tiger intensive protection status है। ये एक प्रोग्राम है जो टाइगर की मॉनिटरिंग के लिए स्टार्ट किया गया भारत में। 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के तौर पर हम देखते हैं, क्योंकि बाघों के संरक्षण करने के लिए एक वैश्विक स्तर पर मुहिम है। दुनिया में हम देखें तो भारत उसके आसपास के 10 ऐसे देश है जहाँ पर बाघों की संख्या सबसे ज्यादा है। इन सबको मिलाकर हम वर्ल्ड टाइगर फोरम नामक संस्था को भी देखते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। लेकिन दुनिया के सबसे ज्यादा बाघ जो हैं वो हमें भारत में दिखा, दिखाई पड़ते हैं। अगर हम भारत में देखें तो भारत में अकेले भारत में 3000 से ज्यादा बाघ हैं, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। 70% बाघों की पॉपुलेशन हमें भारत में दिखाई पड़ती है। बाघों के ऊपर शोध करना है, बाघों की गणना करना है, उन पर कोई भी एक्टिविटी उनकी देखना है, तो उसके लिए भारत सरकार ने 2005 में एक एक्ट लाकर एनटीपीसी है ना, ये शुरू किया गया, सॉरी एनटीसीए शुरू किया गया। एनटीसीए क्या, नेशनल टाइगर बोल सकते हैं कि कंजर्वेशन अथॉरिटी के तौर पर, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण अथॉरिटी के तौर पर स्थापित किया गया और इसको 2006 में स्थापित किया गया, सितंबर 2006 में। और ये बाघों के शोध, उनकी गणना आदि के काम भारत में करता है। एनटीसीए जो है ये 2006 से ही बाघ गणना रिपोर्ट निकालता है। ये बाघ गणना रिपोर्ट जो होता है, ये रिपोर्ट हर चार साल में निकाली जाती है, चार वर्ष में, चार वर्ष में निकाली जाती है। और 2006 में पहली बार जब रिपोर्ट आई थी तो भारत में 1411 ही बाघ थे। जब दूसरी बार रिपोर्ट आई 2010 में, तो 2010 में भारत में बाघों की संख्या जो है लगभग 1706 के आसपास, 1704 के आसपास रह गई। ऐसे भारत में साल दर साल, रिपोर्ट दर रिपोर्ट बाघों की संख्या बढ़ी है। पहली रिपोर्ट 2006 में, दूसरी 2010 में, तीसरी 2014 में, चौथी 2018 में और पांचवी 2022 में रिपोर्ट आती है। 2022 में जो पांचवी रिपोर्ट आई है उस रिपोर्ट के हिसाब से हम देखें तो सबसे ज्यादा बाघ जो है सात मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहते हैं भारत में। मध्य प्रदेश के बाद पांच बाघ हमें कर्नाटक में देखने को मिलते हैं। उत्तराखंड में हमें पांच बाघ देखने को मिलते हैं। अच्छा, अब 2018 की रिपोर्ट में मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या 526 थी। देखिए बहुत ज्यादा बाघों की संख्या मध्य प्रदेश में बढ़ी है पिछले चार सालों में, ये रिपोर्ट कहती है 2022 की। तो ये बाघों की व्यवस्था पर हम लोगों ने बात किया है, ध्यान रखिएगा।
इसके बाद अगर दोस्तों हम देखें तो ये राष्ट्रीय स्तर पर बाघों के संरक्षण के लिए या हाथी के संरक्षण के लिए उठाए गए कदम थे। हमने राष्ट्रीय स्तर पर यह बात की। अब राष्ट्रीय स्तर पर हमें दो कानून देखने को मिलते हैं। 1972 का वन्यजीव संरक्षण अधिनियम देखने को मिलता है, इंदिरा गांधी जी की सरकार रही। 1972 में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम लाकर उसमें छह परिशिष्ट दिए गए, जिसमें अलग अलग जीवों को शामिल किया गया उन पर मौजूद संकट के आधार पर। इसके तहत वन्य जीवों का शिकार करना, वनस्पति आदि को नष्ट करना, ये कानून अपराध माना गया है, जिसके लिए कठोर दंड का प्रावधान किया गया है। बराबर है। उसी प्रकार से 2002 में जैव विविधता संरक्षण अधिनियम भारत सरकार ने पास किया। जैव विविधता के संरक्षण के लिए उसके तहत कदम उठाए जा रहे हैं। क्लियर हो गया ये दोनों अधिनियम। अब हम अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संस्थाओं में आईयूसीएन आपको सबसे पहले दिखाई पड़ेगी। जब हम दोस्तों आईयूसीएन की बात करते हैं तो यहां हमें दिखाई पड़ेगा कि आईयूसीएन जो है ये 1948 में स्थापित किया गया और स्विट्जरलैंड में ग्लैंड शहर है, यहां पर इसका मुख्यालय है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संस्थान के तौर पर हम इसको देखते हैं, international union for conservation of nature है ये। और आईयूसीएन जो है ये हर चार साल में एक रेड डाटा बुक निकालता है, जिसमें संकट के आधार पर जीवों का रखा जाता है। जीवों को अलग-अलग नौ श्रेणियों में रखा जाता है, जिसमें अलग-अलग लेवल पर जीवों की संख्या, उन पर मौजूद संकट को लेकर उनको स्थान दिया जाता है। तो आईयूसीएन हर चार साल में रेड डाटा बुक जारी करता है। आईयूसीएन की स्थापना 1948 में, इसका मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड में हुआ। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता संरक्षण के लिए, प्रकृति के संरक्षण के लिए इंपॉर्टेंट संस्थान है। रेड डाटा बुक जो है इसमें नौ श्रेणियां हैं। इसका प्रारंभ 1964 से किया गया और प्रथम बार 1968 में रेड डाटा बुक जारी की गई थी, यह ध्यान रखिएगा। आप जैसे रेड डाटा बुक आईयूसीएन जारी करता है, वैसे ही एक ग्रीन लिस्ट भी जारी करता है। ग्रीन लिस्ट क्यों जारी करता है या कब से जारी करता है? तो ग्रीन लिस्ट 14 नवंबर 2014 ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में जब इसकी बैठक उसके बाद से शुरू की गई, जहां एक और जीवों के संरक्षण को ध्यान में रखते हुए रेड डाटा बुक जारी की जाती है, वहीं ग्रीन लिस्ट जो है वो संरक्षित क्षेत्रों को इंपॉर्टेंस दिए जाने के साथ की जाती है। ग्रीन लिस्ट संरक्षित क्षेत्रों के बेहतर मैनेजमेंट के लिए जारी की जाती है। इसके तहत यह देखा जाता है कि किस देश में कौन से संरक्षित क्षेत्र ऐसे हैं जिन पर संरक्षण का बेहतर मैनेजमेंट किया जाता है। तो संरक्षित क्षेत्रों की क्वालिटी, संरक्षित क्षेत्रों की व्यवस्था को बेहतर करने के लिए ग्रीन लिस्ट जो है वो हमें जारी करते दिखाई पड़ती है। आईयूसीएन के बाद हम देखते हैं दूसरों डब्ल्यूडब्ल्यूएफ। डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का जो लोगो है वो काला पांडा है और ये काला सफेद पांडा ही इसके लोगो के तौर पर है। डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का फुल फॉर्म है world wide fund for nature. जिस प्रकार से आईयूसीएन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रकृति संरक्षण का काम करता है, उसमें फंड की जो जरूरतें होती है उसको पूरा करने का काम होता है डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का। 29 अप्रैल 1961 को इसकी स्थापना की गई और स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में इसका मुख्यालय है। इसके बाद आता है साइट्स। साइट्स जो है ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न जीवों के, वनस्पतियों के इनलीगल ट्रेड को रोकने, उस पर निगरानी रखने का काम करता है। इसमें जीवों और जंतुओं और वनस्पतियों के इलीगल ट्रेड और बाकी सब चीजों को शामिल किया जाता है। 1973 में इसको अपनाया गया, 1975 से ये लागू हुआ है। यूनेप के द्वारा संचालित साइट्स एक प्रोग्राम है, याद रखिएगा। क्लियर हो गया? चलिए इसके बाद हम देखें तो नेक्स्ट आपको जो दिखाई पड़ता है संस्थान अंतरराष्ट्रीय स्तर पर वो है जीईएफ, ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी। 1992 के रियो दी जेनेरियो पृथ्वी सम्मेलन के दौरान इसको शामिल किया गया। भारत सहित एक सौ चौरासी देश इसमें सदस्य हैं। इसका सचिवालय वॉशिंगटन डीसी में है। विश्व बैंक, यूएनडीपी और यूएनईपी का एक संयुक्त प्रोग्राम हमें दिखाई पड़ता है। ये तापमान में वृद्धि को रोकने, ओजोन परत के संरक्षण, जैव विविधता संरक्षण संबंधी कार्यक्रम चलाने का काम करता है ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी। इसके अलावा हम देखें दोस्तों तो आपको दिखाई पड़ेगा ग्रीन पीस 1971 में स्थापित किया गया, वैंकूवर कनाडा में इसका सचिवालय है। पर्यावरण चेतना का विश्वव्यापी आंदोलन है ग्रीन पीस, एक अंतर सरकारी संस्था के तौर पर आप इसे देखते हैं। सरकारी व औद्योगिक नीतियों को प्रकाश में लाते हैं तथा उनमें परिवर्तन करने का काम करते हैं। अगर वो पर्यावरण और प्रकृति के लिए चुनौतीपूर्ण होता है तो ग्रीन पीस ये काम करता है। इसके बाद आपको एक एनजीओ दिखाई पड़ेगा पेटा। ये जो पेटा है ना दोस्तों, इसको आप एक एनजीओ के तौर पर देखते हैं जो विभिन्न प्रकार के जंतुओं के अधिकारों के संरक्षण का काम करता है। 22 मार्च 1980 को इंग्रिड न्यूक्रिक पोचेको ने इसकी स्थापना की। वर्जीनिया यूएसए में इसका मुख्यालय है और इसका स्लोगन है पशु हमारे खाने, पहनने, मनोरंजन या किसी दुरुपयोग के लिए नहीं है। विश्व स्तर पर पशु अधिकार का सबसे बड़ा संगठन है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर कोई भी वैश्विक स्तर पर फिल्मों में या किसी भी चीज के निर्माण में जीवों का प्रयोग करता है तो उसमें कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंटली कदम उठाने का काम करता है पेटा। तो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जीवों के संरक्षण के हम लोगों ने संस्थाएँ भी देखी, राष्ट्रीय स्तर की भी बात की। अब इसमें याद रखिएगा एक सीबीडी है। सीबीडी जो होता है कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी है। 1992 में जब पृथ्वी सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरियो ब्राजील में, तब इसको अपनाया गया था। और इसके अंतर्गत दो प्रोटोकॉल हम देखते हैं, क्योंकि ये कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी है, सभी देशों ने मिलकर जैव विविधता के संरक्षण के लिए एक स्थापना व्यवस्था की थी। इसके अंतर्गत हम दो चीजें देखते हैं, एक हम देखते हैं कार्टाजेना प्रोटोकॉल, कार्टाजेना प्रोटोकॉल, दूसरा हम देखते हैं नागोया प्रोटोकॉल। नागोया प्रोटोकॉल जापान में हुआ है और कार्टाजेना जो है ये कोलंबिया में हुआ है, ठीक है। तो कोलंबिया का कार्टाजेना, जापान का नागोया। कार्टाजेना प्रोटोकॉल हमें देखने को मिलता है सन 2000 में और 2003 से ये लागू होता है, ठीक है। 2001 में भारत इससे जुड़ जाता है। इसी प्रकार से नागोया जापान का प्रोटोकॉल जो है ये हमें देखने को मिलता है सन 2010 में और ये लागू होता है 2014 में। अक्टूबर 2010 को ये हुआ और अक्टूबर 2014 में ये लागू होता है। अब नागोया ये जो प्रोटोकॉल है इसका और कार्टाजेना प्रोटोकॉल में मुख्य विषय वस्तु इसका उद्देश्य क्या है, तो कार्टाजेना का संबंध है जेनेटिकली मॉडिफाइड चीजों से लेकर, जो भी जेनेटिकली मॉडिफाइड चीज आप बनाते हैं उसका दूसरे देशों में आप निर्यात करते हैं, उसका कुछ ना कुछ इंपैक्ट या प्रभाव भी हमें दिखाई पड़ेगा। ऐसे में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की शर्तों के हिसाब से व्यापार को आप प्रतिबंधित कर सकते कि नहीं कर सकते, वो एक दिक्कत हो जाती है। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड चीजों का मतलब है कि चीजों के जेनेटिकली गुणों में परिवर्तन करके उसे एक नए प्रोडक्ट के तौर पर तैयार करना, फिर दूसरे देशों में उसका निर्यात करना। अब दूसरा देश उस प्रोडक्ट के आयात पर प्रतिबंध लगा सकता है अगर उसका उसका गलत प्रभाव उसके पर्यावरण या मानव जाति पर, जंतुओं पर पड़ता है तो। तो इसके लिए जो प्रोटोकॉल लाए सीबीडी के अंतर्गत वो कार्टाजेना प्रोटोकॉल था। वैसे नागोया प्रोटोकॉल क्या था? तो नागोया प्रोटोकॉल ये कहता है कि इस सृष्टि में जो विभिन्न प्रकार के संसाधन हैं, इन संसाधनों पर सभी लोगों का अधिकार है, परंतु सबसे ज्यादा अधिकार उन लोगों का है जो हजारों सालों से वहां रहकर उनका संरक्षण का काम कर रहे हैं। विशेष तौर पर वो जनजाति या आदिवासी समुदाय जो किसी पर्टिकुलर क्षेत्र पर रह रहा है, वो उन संसाधनों का वहां पर संरक्षक है और कोई दूसरी कंपनी जाकर उन संसाधनों का प्रयोग करके लाभ कमा ले, ये सही नहीं, नहीं है। तो ऐसे में नागोया प्रोटोकॉल के माध्यम से इस बात को श्योरिटी की गई कि जो भी कंपनी किसी क्षेत्र में जाकर किसी संसाधनों का प्रयोग करेगी तो उसका एक लाभ का हिस्सा स्थानीय समुदायों को भी डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, क्योंकि वो समुदाय उसका संरक्षक होता है। हालांकि अमेरिका इसका हिस्सा नहीं है, लेकिन वैश्विक स्तर पर इस प्रकार की व्यवस्थाएं हमें जैव विविधता संरक्षण और इसके संदर्भ में देखने को मिलती है। तो यहां मैंने आज के इस लेक्चर में आप लोगों को समस्त चीजें बता दी है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता के संरक्षण के लिए। अगले लेक्चर में मैं बात करूंगा वन्यजीव अभ्यारण्यों की और देश में राष्ट्रीय उद्यानों की, क्योंकि इनकी संख्या बहुत ज्यादा है। जो बताऊंगा वो अच्छे से कर लीजिएगा, एग्जाम में वहां से आ जाएगा, ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। तो मिलता हूं अगले लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों, जय श्री राम। और हाँ, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। Thank you.